हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। बात करेंगे आज इस वीडियो में एक बार फिर से बॉलीवुड एक्टर Akshay Kumar को लेकर और उनकी अपकमिंग फिल्म Mission Lion को लेकर। आपको बता दें, फिल्म की अनाउंसमेंट कहने को तो 2020 में ही कर दी गई थी, यानी कि तकरीबन बीस दो साल हो चुके हैं इस फिल्म की ऑफिशियल अनाउंसमेंट को, लेकिन अभी तक कोई बड़ी अपडेट सामने नहीं आई है इस फिल्म को लेकर, जस्ट because ये फिल्म अभी के लिए होल्ड पर डाल दी गई है, क्योंकि ये एक upcoming big budget sci-fi film है जिसका बजट है 300 करोड़ रुपए। और अभी Akshay Kumar जैसे एक्टर पर 300 करोड़ रुपए खर्च करना यानी कि आप कह सकते हो कि अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारना, क्योंकि आपको पता है Akshay Kumar ने ऑलरेडी बैक टू बैक छः फिल्में flop दे दी हैं, तो ऐसे में 300 करोड़ का दाव Akshay Kumar पर लगाना बहुत बड़ा रिस्क होगा। और आपको पता है कहीं ना कहीं जो इस फिल्म का बज़ है वो बहुत ज़्यादा नेक्स्ट लेवल का है, तो इस फिल्म को अभी होल्ड पर डाल दिया गया है। लेकिन ये चीज़ कंफर्म है कि आने वाले एक डेढ़ साल में इस फिल्म का प्री प्रोडक्शन वर्क चालू कर दिया जाएगा, क्योंकि जो फिल्म का क्रेज़ है वो नेक्स्ट लेवल है। और इस फिल्म में आपको लीडिंग में नजर आ रहे हैं Akshay Kumar, वो भी एक साइंटिस्ट की भूमिका में। और ऐसा नहीं है कि उनका एक रोल होंगे, इस फिल्म में आपको डबल रोल में नजर आएंगे Akshay Kumar, और यकीनन ये फिल्म नेक्स्ट लेवल का वेंचर बन के सामने आएगी, जिसके लिए ऑडियंस काफ़ी एक्साइटेड है। अब ऐसे में बात करें इस फिल्म के बज़ को लेकर, तो आपको बता दें जब इसकी अनाउंसमेंट हुई थी वाकई इस फिल्म को लेकर ऑडियंस काफ़ी एक्साइटेड थे, क्योंकि इस फिल्म के जो डायरेक्टर हैं jagan Shakti, वो काफ़ी एक्साइटेड थे Akshay Kumar के साथ एक बार फिर कोलैब करने को, क्योंकि इससे पहले भी इन्होंने Akshay Kumar के साथ मिशन मंगल जैसी ब्लॉकबस्टर फिल्म दी थी। इसी वजह से दोनों एक साथ काम करने के लिए बहुत जल्दी तैयार हो गए थे। और अगर बात करें इस फिल्म के कलेक्शन को लेकर, तो आपको बता दें अभी तो फिल्म रिलीज़ नहीं हो रही है, शायद 2025 तक भी, क्योंकि अभी कोई अपडेट सामने नहीं आई है। लेकिन एक चीज़ कंफर्म है, जिस दिन ये फिल्म सिनेमाज में उतरेगी या इस फिल्म को लेकर कोई सामने अपडेट आएगी तो डेफिनेटली ये फिल्म रॉक करेगी। और ऐसे में आपको क्या लगता है, Akshay Kumar को ये फिल्म करनी चाहिए या नहीं? वेल, आपको क्या लगता है, अगर ये फिल्म बनती है तो फिल्म पहले दिन कितनी कमाई करेगी? 50 करोड़, 100 करोड़, 150 करोड़, 200 करोड़ या इससे कहीं ज़्यादा? आपके अकाउंट में मेंशन कर सकते हो, या ये होगी flop डिजास्टर बोले तो। आपकी राय बताते रहिए।